एश्वरिया राय बच्चिन और जया बच्चिन के बीच जगड़ी की अफवाई अब नई नहीं है। हाला कि सोशल मीडिया पर अब जो दावा किया जा रहा है वो काफी हैरान करने वाला है। उमेर संथो नाम के एक यूजर ने ट्वीट करते हुए दावा किया कि लड़ाई के दोरान अब शेक के सामने ही एश्वरिया ने जया को थपड़ जर दिया। हाला कि हम इस दावे के पुष्टी नहीं करते हैं उसे खायाली पुलाव भी समझा जा सकता है। एक यूजर ने जो दावा किया है उसमें सच्चाई ना के बराबर है। हमारी परताल में पाया गया कि पिछले कई ट्वीट्स भी यूजर ने सिर्फ अटेंशन के लिए ही शेर किये है। एश्वरिया के जया को थपन मागने वाली कहानी पर फैन्स का भी विश्वास नहीं है। आखरी बार एश्वरिया राय बच्चन और अबिशेक बच्चन फिल्म द़ आर्चीज के प्रेमियर पर ही साथ दिखे थे। इस बात को अब पूरा एक साल होने वाला है। दोनों के बीच कुछ तो सही नहीं चल रहा है। बच्चन परिवार में मची हलचल के बाद सोशिल मीडिया पर यूजर्स परिवार की मुखिया जया बच्चन और अमिताब बच्चन की समझदारी पर सवाल उठा रहे हैं। चाहे कौन बनेगा करूरपती हो या फिर सोशिल मीडिया पर ट्वीट करना हो। अमिताब अब अपनी बहू को लेकर बात करते नजर ही नहीं आते। जिससे दोनों के बीच दूरिया भी साफ होती है। बच्चन परिवार को देखकर अब ऐसा ही लगता है कि इसके दो टुकड़े हो गए है। एक तरफ एशवारिया और आराध्या है तो दूसरी तरफ पूरा बच्चन खानदाल जिसने फैंस का दिल तोड़ दिया है। फिलाल इस पर आपको क्या कहना है नीशे कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय लिखकर जरूर बताए। ऐसी ही और खबरों से हमेशा आपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।